हेलो दोस्तों, Study Mood में आपका स्वागत है। Bihar daroga परीक्षा जो कि 26 दिसंबर को होने वाला है, इसी को ध्यान में रखते हुए इतिहास के महत्वपूर्ण टॉपिक मैं आपको करा रहा हूँ। आज का जो टॉपिक है 1857 की क्रांति है। यहाँ से डायरेक्ट आपके एग्जाम में प्रश्न बनते हैं, तो इसे देख लीजिए। इसमें TEST भी मैं लिया हूँ, TEST भी आप जरूर देकर जाइएगा। वीडियो में आपको TEST भी मिलेगा, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन, उसे लगा कर जाइएगा। सब, सबसे पहले मैं आपको थ्योरी कंप्लीट करा देता हूँ। सबसे पहले आपको कारण पूछता है 1857 की क्रांति का, तो जो मुख्य रूप से कारण, कारण था ये सैनिकों द्वारा, जो आपको सैनिक जो आपको, अ, बंदूक के गोले इस्तेमाल करते थे उसमें आपको चर-, चर्बी लगाना पड़ता था, ठीक। तो जो चर्बी वाले कारतूस का प्रयोग से इनकार किए थे सैनिक, और ये सबसे पहले मंगल पांडे करते हैं बैरकपुर में, ये याद रखिएगा। और उसके बाद आप देखिएगा मेरठ से ये विद्रोह भड़क उठता है। मंगल पांडे जो थे ये सबसे पहले किए थे, यहाँ देख लीजिए एजेंट पर हमला कर उनकी हत्या भी कर दिए थे बाद में, ठीक। अब यहाँ पर देखिए इसमें पूछ सकता है कि राजनीतिक, सामाजिक, आर्थिक और धार्मिक कारण भी थे जी, इसका भी पहले से कारण आपको आ रहा था, यह भी कारण था। प्रमुख कारण जो था ब्रिटिश साम्राज्य की घिनौनी जो नीति था, अब दोनों धर्मों के खिलाफ, हिंदू और मुस्लिम दोनों धर्मों के खिलाफ, ठीक। और तत्कालिक कारण अगर पूछता है तो वहीं चर्बी वाले कारतूस का अफवाह फैलना, और ये सही भी था, अफवाह ही नहीं था, सही भी था, ये सही भी आपको बाद में जाकर पता चला। ऐसे अंग्रेज कभी भी इसका आपको समर्थन नहीं किए कि ये सही था, ठीक। घटनाक्रम देखिए, 10 मई को मेरठ से प्रारंभ होता है ये विद्रोह, और 12 मई 1857 को विद्रोही जो है ये लाल किला पर आपको अधिकार कर लेते हैं। दिल्ली के लाल किला पर वो जाते हैं, अधिकार करते हैं, और वहाँ के जो आपको शासक थे बहादुर शाह द्वितीय, उनको आपको शासक घोषित कर देते हैं, ठीक। और स्वाधीनता का आपको पूछता है प्रतीक क्या था इस विद्रोह का, तो बताया जाता है कमल और रोटी इसका प्रतीक था, ठीक। अब या, यहाँ पर देखिए ये पूछता है कि नेतृत्व किसने किसने किया था, कहाँ से कौन कौन नेतृत्व किए थे, ये भी आपसे सवाल पूछता है। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए, मैं इसको बड़ा कर देता हूँ, नेतृत्व किसके द्वारा कब कब किया गया था। देखिए सबसे पहले जो स्थान यहाँ दिया है, यहाँ पर नेतृत्वकर्ता दिया हुआ है, तो बरेली से खान बहादुर ने आपको नेतृत्व किया था, झांसी से रानी लक्ष्मीबाई ने, लखनऊ से बेगम हजरत महल ने, कानपुर से नाना साहब, जिनको आपको इनका नाम जो असली था ये नाना धोंडो पंत था, ठीक। फिर जगदीशपुर से बाबू वीर कुंवर सिंह, बिहार के आरा जगदीशपुर से, असम से दीवान मनीराम दत्त <clears throat> दीवान मनीराम दत्त, और फैजाबाद से जो थे ये थे मौलवी अहमदुल्ला शाह, अंग्रेज के सबसे बड़े दुश्मन थे यही मोहम्मद जो मौलवी अहमदुल्ला शाह थे, इनको अंग्रेज क्या बोलते थे, अहम दुश्मन बोलते थे। अब यहाँ पर देखिए जो कथन दिया गया है 1857 की क्रांति के लिए, जो जो महत्वपूर्ण कथन है वो भी देख लीजिए क्या क्या कथन दिया गया है जो, तो यहाँ पर मैं इसे थोड़ा बड़ा कर देता हूँ, देख लीजिए। सबसे पहले दिया गया था यहाँ पर देखिए, सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा था हिंदू मुस्लिम का ये एक षड्यंत्र था, ठीक। इसकी हिंदू मुस्लिम का परिणाम था 1857 की क्रांति, इनका दोनों का हिंदू मुस्लिम का दिमाग के उपज था, ठीक। जॉन लॉरेंस बोल और सीले बोलते हैं कि केवल सैनिक विद्रोह था ये। टी आर सोम बोलते हैं कि बर्बरता और सभ्यता के मध्य युद्ध था, अपने को आपको सभ्य लोग बोलते थे अंग्रेज, और यहाँ के लोगों को बर्बर बोलते थे, वही बोला गया था इनके द्वारा, टी आर सोम द्वारा।
बी डी सावरकर जो बोलते हैं, ये क्या कहते हैं कि स्वतंत्रता की पहली पहली लड़ाई, 1857 की जो क्रांति था इसको जो स्वतंत्रता की पहली लड़ाई जो बोला गया था बी डी सावरकर द्वारा ही बोला गया था, ठीक। आरसी मजुमदार क्या बोलते हैं? आरसी मजुमदार बोलते हैं तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम ना था और नहीं ये राष्ट्रीय और नहीं स्वतंत्रता संग्राम था। कहने का मतलब कि ना ये प्रथम स्वतंत्रता संग्राम था, ना ही ये राष्ट्रीय था और नहीं ये स्वतंत्रता संग्राम था, ये आरसी मजुमदार जी बोले थे, इनका कथन था। जो अलग अलग पुस्तक लिखे गए हैं वो देख लीजिए यहाँ से, क्योंकि यहाँ से भी प्रश्न बनते हैं। जैसे बी डी सावरकर क्या लिखे हैं, तो the Indian the Indian war of independent 1857। S N Sen जो कि सरकारी ये थे, सरकारी लेखक थे, सरकार के लेखक थे, इनका पूरा नाम था सुरेंद्र नाथ सेन और इन्होंने बताया था 1857, इनका बुक का ही नाम है 1857, ठीक। अब सर सैयद अहमद खां जो लिखे थे, ये इनका बुक का जो नाम था इस पर लिखे थे अस्पा, असबाब ए बगावत, ठीक, ए हिंद। सर सैयद अहमद खां जो कि हिंद जो है अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी की स्थापना किए थे। आरसी मजुमदार जो लिखे थे, ये लिखे थे the sepoy mutiny and the rebellion of 1857, ठीक। और एक याद रखिएगा और राइटर का नाम कि 1857 बुक तो एक तो आपको सुरेंद्रनाथ सेन लिखे थे ही, इनका बुक का नाम है। बाद में मोहम्मद अब्दुल जो अबुल कलाम आज़ाद है वो भी लिखे थे, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद जो वो भी लिखे थे बाद में, यही बुक जैसे ऐसे ही आपको 1857 ही उनका भी बुक का नाम था, ठीक। अब यहाँ पर देखिए, आगे देखिए इसका परिणाम क्या हुआ। ये जो परिणाम हुआ था, अलग अलग विद्रोह हुआ था, इसमें आपको परिणाम पूछ देता है तो यहाँ, यहाँ से देख लीजिए। भारतीय रजवाड़ों के प्रति विजय और विलय की नीति का परित्याग किया गया अंग्रेजों द्वारा। सरकार, सरकार द्वारा राजाओं को गोद लेने की अनुमति दिया गया, जो लोग गोद लेने की प्रथा था वो उसको अनुमति दे दिया गया। भारतीय सेना के नव गठन के लिए पील आयोग का गठन किया गया। तो पूछ सकता है 1857 क्रांति के बाद कौन सा आयोग, तो पील आयोग का। अब यहाँ पर देख लीजिए, भारत में कंपनी का शासन समाप्त हो जाता है, अब ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त हो जाता है यहाँ पर, और सीधे क्राउन जो है वहाँ की जो विक्टोरिया है, महारानी जो है, उनके नाम से अब चलने लगता है शासन। भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का विस्तार पर रोक, जो ब्रिटिश साम्राज्य का और विस्तार होता है इसमें रोक लगा दिया गया। धार्मिक मामले में हस्तक्षेप की नीति अपनाया गया, लेकिन बाद में यह देखा गया कि ऐसा कुछ था नहीं, बस ये बताया गया है और सबके लिए एक समान कानून की सुरक्षा दिया जाएगा, ये बताया गया था। ये अब क्वेश्चन लगाइए 1857 के विद्रोह से संबंधित। पहला क्वेश्चन है, 1857 के विद्रोह के समय ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? जब ये विद्रोह हुआ था ब्रिटिश प्रधानमंत्री कौन था? तो पामर्स्टन था। तो पहले के आंसर बी। क्वेश्चन नंबर दो देखिए, आधुनिक इतिहासकार जिसने 1857 के विद्रोह को स्वतंत्रता की पहली लड़ाई कहा था, तो स्वतंत्रता की पहली लड़ाई जो कहा गया था ये कहा गया था बी डी सावरकर द्वारा, ठीक। दूसरे के आंसर सी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तीन है कि भारतीय स्वाधीन-, स्वाधीनता आंदोलन के सरकारी इतिहासकार कौन थे, जो 1857 की क्रांति लिखे थे। इसके आपको बताना है कि सरकारी इतिहासकार कौन थे, तो ये लिखे थे आपको एस एन सेन, इनका पूरा नाम है सुरेंद्रनाथ सेन, ठीक। तीसरे के आंसर डी हो जाएगा। फोर देखिए, निम्न में कौन इलाहाबाद में 1857 के संग्राम का नेता था? इलाहाबाद से कौन थे? तो मौलवी लियाकत अली। फोर के आंसर डी।
क्वेश्चन नंबर फाइव, मंगल पांडे सिपाही थे। मंगल पांडे सिपाही आपको कौन से किससे रिलेटेड थे? चौंतीसवीं नेटिव इन्फेंट्री के, ठीक, ये याद रखिएगा, इसके फाइव के आंसर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, निम्नलिखित में कौन 1857 के विद्रोह में अंग्रेजों का सबसे कट्टर दुश्मन था? पूछता है ना, मैंने बताया आपको ऊपर, सबसे कट्टर जो दुश्मन था मौलवी अहमदुल्ला थे, ठीक। तो सिक्स के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर? ए हो जाएगा, ये भी लगा लीजिए। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए, भारतीय भाषा में 1857 के विप्लव के कारण को लिखने वाला प्रथम भारतीय था, जो 1857 के विप्लव को कारणों को लिखने वाला प्रथम भारतीय पूछता है ये आपको भारतीय भाषा में, तो यही थे सर सैयद अहमद खां थे, ठीक। सेवन के आंसर ए। क्वेश्चन नंबर एट देखिए, 1857 के संघर्ष में भाग लेने वाले सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या थी, कहाँ से थी सिपाहियों की सर्वाधिक संख्या? तो यही आप अपने जो बिहार वाला क्षेत्र है, अवध क्षेत्र से, ठीक। और यहाँ से कौन नेतृत्व किए थे आपको पता ना, पता होना चाहिए कि जो बिहार वाला और यूपी वाला क्षेत्र है, अवध क्षेत्र वाला में, यहाँ पर सब अवध से या आप जगदीशपुर से आपको बाबू वीर कुंवर सिंह ने आपको ज़्यादा भूमिका निभाया था। ऐसे यूपी वाला क्षेत्र और बिहार वाला क्षेत्र से ही ज़्यादा ये हुआ था, तो यहाँ पर अवध वाला क्षेत्र हो जाएगा, ठीक, ये ध्यान में रखिएगा। इसमें अवध वाला क्षेत्र में देखिए, पहले जो था अवध वाला क्षेत्र ज़्यादातर आपको अभी यूपी में ही वो क्षेत्र आता है, लेकिन या जब अवध उस समय आपको बोला जाता था या उस समय जब क्रांति का यह था तो बिहार के भी कुछ क्षेत्र इसमें आ जाते थे, ठीक। एट के आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पर बी हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन देखिए, 1857 के विद्रोह को किस उर्दू कवि ने देखा था? किस उर्दू कवि ने देखा था? नौ का बताना है आपको आंसर, 1857 के विद्रोह को, तो ये मिर्जा गालिब जो थे इन्होंने देखा था। नौ के आंसर सी। क्वेश्चन नंबर दस देखिए, तथाकथित प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, ये इसके बारे में ये कौन बोले थे कि ये प्रथम राष्ट्रीय स्वतंत्रता संग्राम न प्रथम न राष्ट्रीय और न ही स्वतंत्रता संग्राम था, ये किसके द्वारा बोला गया था? तो आरसी मजूमदार से द्वारा। दस के आंसर क्या हो जाएगा? ए। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, नाना साहेब का कमांडर इन चीफ कौन था? नाना साहेब के कमांडर इन चीफ कौन थे ये आपको बताना है, तात्या टोपे थे, ठीक, आत्माराम पांडुरंग। क्वेश्चन नंबर बारह देखिए, 1857 की क्रांति की सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई? आपको बताना है कि 1857 की क्रांति सर्वप्रथम कहाँ से प्रारंभ हुई थी? ये मेरठ से, ऑप्शन के अकॉर्डिंग मेरठ, मेरठ। क्वेश्चन नंबर तेरह देखिए, निम्नलिखित में किसने 1857 के विद्रोह को एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है? एक षड्यंत्र की संज्ञा दी है, यह बताना है किसके द्वारा दिया गया था, ऊपर मैंने आपको पढ़ाया था, तो ये आपको बताना है कौन होगा, ये सर जेम्स आउट्रम और डब्ल्यू टेलर ने कहा था। क्वेश्चन देखिए अगला, वर्ष 1857 के विद्रोह के संदर्भ में निम्नलिखित में से किसे उनके मित्र ने धोखा दिया तथा जिसे अंग्रेजों द्वारा बंदी बनाकर मार दिया गया, उनके मित्र ने ही इनको धोखा दे दिया था और फिर बाद में अंग्रेज बंदी बना लिए थे इनको, ये थे तात्या टोपे। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, कुंवर सिंह 1857 के विद्रोह के एक प्रमुख नायक थे, वह निम्नलिखित में से किससे संबंध है? तो बाबू वीर कुंवर सिंह जो थे ये बिहार के जगदीशपुर से थे। पंद्रह के आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सोलह देख लीजिए, ये मिलान करने वाला है देखिए, और जगह दिया हुआ है और आपको वहां से कौन कौन आपको थे ये आपको बताना है। तो यहाँ पर चलिए मैं मिलान करके बता देता हूँ। झांसी से थे रानी लक्ष्मीबाई थी, झांसी से लखनऊ से थे, लखनऊ से बेगम हजरत महल थी, और आपको कानपुर से, कानपुर से पूछता है कानपुर से कौन थी, तो ये आपको कानपुर से थे, ये आपको कौन, ये नाना साहेब हो जाएंगे, और फैजाबाद से मौलवी अहमदुल्ला, ठीक। तो ये आपको ऐसे मिलान आप कर लीजिएगा, मिलान कर कर ए आंसर आ जाएगा इसका। क्वेश्चन नंबर सत्रह देखिए, निम्नलिखित में, निम्नलिखित में कौन सा आयोग 1857 के विद्रोह के दमन के बाद भारतीय फौज के नौ संगठन से संबंधित है?
कि जो फौज में अब अलग अलग क्षेत्र से ले लगे, जैसे ज़्यादा पंजाबी हो गए, ज़्यादा गोरखा लोग हो गए, ये आपको फौज का जो बदलाव किया गया, ये कौन सा आयोग द्वारा सिफारिश किया था वो, तो पील आयोग, ठीक। तो सत्रह के आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पर, बी हो जाएगा। आगे देखिए क्वेश्चन नंबर अठारह, अठारह सौ सत्तावन के स्वाधीनता का संग्राम का प्रतीक क्या था? अठारह सौ सत्तावन के संक्रांति जो आपको क्रांति हुआ था, ये जो या स्वाधीनता हुआ था, इसके जो प्रतीक था ये था कमल और रोटी। अठारह के आंसर ए। क्वेश्चन नंबर उन्नीस देखिए, अठारह सौ सत्तावन के संग्राम निम्नलिखित केंद्रों में से सबसे पहले अंग्रेज ने पुनः पुनः अधिकृत किया, पुनः अधिकृत किया, हम इसके हड़प लिए, मतलब कि वहां पर दबा दिया गया। ये सबसे पहले कहाँ पर, ये आपसे बता पूछ रहा है, ठीक, तो ये दिल्ली था। और बहादुर शाह जो जफर थे या बहादुर शाह द्वितीय, उनको आपको रंगून भेज दिया गया, म्यांमार में निर्वासित कर दिया गया, वहीं पर उनका देहांत भी हुआ। क्वेश्चन नंबर बीस है कि अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का बिहार में पंद्रह जुलाई अठारह सौ सत्तावन से बीस जनवरी अठारह सौ अंठावन तक केंद्र था, ये कौन सा था? तो ये बिहार के जगदीशपुर बाबू वीर कुंवर सिंह यहाँ से थे। तो बीस के आंसर डी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के समय भारत का गवर्नर जनरल था, तो बताइए कौन था गवर्नर जनरल, ये आपको बताना है इक्कीस का, तो ये हो जाएगा लॉर्ड कैनिंग था, ठीक। क्वेश्चन नंबर बाईस और आज का लास्ट क्वेश्चन यहाँ पर देख लीजिए, जगदीशपुर किस व्यक्ति ने अठारह सौ सत्तावन के विप्लव में क्रांतिकारी का नेतृत्व किया था? ये आपको बताना है जगदीशपुर से किस व्यक्ति ने किया था, तो ये बाबू वीर कुंवर से किए थे, ठीक। तो ये बाईस के आंसर ए हो जाएगा। टोटल मैंने क्वेश्चन करा दिया जो भी पूछा जाता है एग्जाम से आपको रिलेटेड। अब आपको कैसा लगा वीडियो जरूर बताइएगा, और जो भी टॉपिक और भी है लगातार मैं कराते रहूंगा। वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, वीडियो देखने का आपका बहुत बहुत धन्यवाद।